हे गाइस, स्वागत है आप सभी का the Master Saheb पे। दोस्तों एक और अच्छी सी वैकेंसी आई है और ये आई है ntpc से, ठीक है। ntpc के बारे में आप सभी लोग जानते होंगे। और ये जो ntpc में ये जो वैकेंसी आई है, ये वैकेंसी आई है ASSISTANT OFFICER की। अब इसमें क्या है कि ये जो ASSISTANT OFFICER का जो पद है दोस्तों, इस ASSISTANT OFFICER के पद में जो क्वालिफिकेशन रखी गई है, जैसा कि मैंने बताया, ये डिप्लोमा वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके लिए डिप्लोमा कौन सा चाहिए वो देखना होगा। दूसरा कि बीटेक वाले भी इसमें एलिजिबल हैं और एमटेक वाले भी एलिजिबल हैं। अब उसके लिए क्या नियम और शर्त है जिसके आधार पे ये लोग एलिजिबल होंगे, तीनों डिग्री वाले, ठीक है। अब इसमें क्या है कि ये, ये जो वैकेंसी है इसके लिए जो ग्रेड पे रखा गया वो सैलरी तीस हज़ार से स्टार्ट होगा। और इसमें क्या है, सबसे अच्छी चीज़ है कि इसमें फ्रेशर्स एलिजिबल हैं। फ्रेशर्स जो हैं वो एलिजिबल हैं, इसमें एक्सपीरियंस की आवश्यकता नहीं है आप फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। अब इसको फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है, इसको जो है अप्लाई करने का तरीका क्या होगा, कहाँ से ये फॉर्म अप्लाई होगा, इसकी पूरी डिटेलिंग हम इस वीडियो में बताएंगे आपको। दूसरी चीज़ है कि इसके लिए अदर और क्या जनरल इंस्ट्रक्शंस या इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस होंगे, वो सारी जानकारी हम लोग इस पूरे वीडियो में देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो। देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये जो है ये दिया गया ntpc लिमिटेड के बारे में आप सभी जानते हैं कि ये इंटीग्रेटेड पावर कंपनी है, जिसके पास देख सकते हैं कि आपका जो है इसमें जो है ये लोग खोज रहे हैं इन्वायरमेंट मैनेजमेंट के लिए जो है इनको चाहिए ASSISTANT OFFICER, environment management के लिए ASSISTANT OFFICER चाहिए, जिसमें 20 वैकेंसीज हैं, टोटल 20 वैकेंसीज हैं। अब सबसे पहले आइए हम लोग रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन की बात करें तो रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन क्या है कि ग्रेजुएट होना चाहिए इंजीनियरिंग डिग्री में इन इन्वायरमेंट। इन्वायरमेंट के साथ अगर ग्रेजुएट है आपका बीटेक है लीस्ट 60% मार्क्स के साथ तो अप्लाई कर सकते हैं, या ग्रेजुएट है with least 60% marks with full time PG degree, PG degree हो या पीजी डिप्लोमा हो, ठीक है, या एमएससी हो या एमटेक हो इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग में या एनवायरमेंटल साइंस में, तो आप जो है, या अगर आप इन्वायरमेंटल मैनेजमेंट में भी कर रखे हैं तो आपको 60% के साथ अगर आपके पास है तो आप एलिजिबल हैं। अपर एज लिमिट 30 साल रखा गया है, ठीक है, जो ऊपर अपर एज लिमिट है वो 30 साल है, 30 साल से ऊपर के व्यक्ति इसमें अप्लाई नहीं करेंगे। लेकिन एज रिलैक्सेशन जो सरकार ने रखा है उसके आधार पे जो एज रिलैक्सेशन मिलता है ओबीसी वाले को 3 साल, एससी एसटी को 5 साल, वो आपको मिलेगा। अब आइए कि किस कैटेगरी के लिए कितनी वैकेंसी रखी गई उसको हम लोग थोड़ा सा देख लेते हैं। अब देखिए ये जो वैकेंसी रखी गई है, ये वैकेंसी रखी गई है अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 8 सीट है, ईडब्ल्यूएस के लिए 2 सीट है, ओबीसी के लिए 5 है, एससी के लिए 3 है, एसटी के लिए 2 है, टोटल 20 सीट्स यहाँ पे रखी गई है, ठीक है। अब जिन आपको अगर इसको देखना है तो यहाँ पे इसका वेबसाइट यहाँ पे दिया हुआ careers dot N T P C dot co dot in पे आप जाके चेक कर सकते हैं, ठीक है। जनरल कंडीशंस को समझ लीजिए। जनरल कंडीशंस क्या है, सबसे पहला कंडीशन है कि जो है जो इंडियन सिटीजन होंगे वही सिर्फ अप्लाई कर सकते हैं।
और जो कंप्यूटेशन है एज का, जो एज वगैरह है वो सब आप देख लीजिएगा। अब इसमें क्या है कि in order to restrict the number of candidate to be called for interview if so required, the management reserve the right to the conduct online screening, shortlisting, selection test और to raise the minimum eligibility standard criteria as per requirement. अब इसका जो सिलेक्शन होना है वो सिलेक्शन होना है इंटरव्यू बेस्ड पे। किस पे होना है? इंटरव्यू बेस्ड पे। अगर इंटरव्यू मतलब जिनके पास जो फॉर्म अप्लाई होगा, अगर वो फॉर्म की संख्या ज़्यादा हो जाती है, ठीक है, अगर इंटर तो ये क्या करेंगे, इंटरव्यू से पहले ये अपना एक मैनेजमेंट इनकी जो है वो रिजर्व करेगी कि ऑनलाइन स्क्रीनिंग कर लें या शॉर्ट लिस्ट कर लें नंबर के आधार पे या जिस भी आधार पे, उसके बाद वो इंटरव्यू के लिए बुलाएंगे, ठीक है। अब आगे बोल रहे हैं कि it shall be based on 85% weightage of the written test. अगर वैसा कुछ होता है तो 85% जो है रिटन टेस्ट का नंबर होगा और 15% इंटरव्यू का होगा, ठीक है। अब जो है, अ, उसके लिए है दोनों को अलग-अलग आपको जो है क्वालिफाई करना पड़ेगा। अब इसमें आगे ये बता रहे हैं कि ये जो चीज़ है यहाँ पे कि जो कैंडिडेट है उसको क्वालिफाई करना होगा both in subject knowledge test, ठीक है, subject knowledge SKT and executive aptitude, aptitude और सब्जेक्ट दोनों का नॉलेज होना चाहिए, उसमें आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पे आगे इसके बाद हम देख लेते हैं कि, अ, यहाँ पे आगे इन्होंने दे रखा है, मैं बताता हूँ आपको। यहाँ पे आगे की कंडीशंस और चीज़ों को समझिए। पोस्टिंग जो है वो आपको किसी भी स्टेशन, किसी भी प्रोजेक्ट और किसी भी सब्सिडीज में ntpc के आपको मिल सकता है, ठीक है। तो ये सारा चीज़ दिया हुआ है और बाकी डिटेलिंग्स यहाँ पे दी हुई हैं, आप इसको पढ़ सकते हैं। आगे मैं जो इंपॉर्टेंट चीज़ें वो मैं बता देता हूँ। अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए उन्होंने बताया है कि अप्लाई करने के लिए आपको careers dot N T P C dot in पे जाना पड़ेगा, वहाँ आप इसको अप्लाई कीजिए। पेमेंट जो है ऑफलाइन मोड में होगा, उसके लिए आपको क्या करना होगा, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का जो ऑथराइज्ड होगा वहाँ से एप्लीकेशन फ़ी कलेक्ट लेना पड़ेगा। सेपरेटली ओपन अकाउंट, इसमें अकाउंट पे आपको जो है वो भेज, ये अकाउंट नंबर है सीएजी ब्रांच न्यू दिल्ली, इस पे आपको ऑन बिहाफ ऑफ ntpc आपको क्या करना पड़ेगा, authorise to collect the application fee collect करना है। कैंडिडेट जो has to approach the nearby SBI branch with print out pay in slip which is available on the application portal. The pay slip is printed from the portal should only be used for depositing the fee for proper crediting of amount in the allocated account. मतलब आपको एक पे स्लिप मिलेगा, वो पे स्लिप लेके आप एसबीआई ब्रांच के किसी भी शाखा में जाएंगे, वहां आप उसको पे स्लिप और पैसा दीजिएगा, वो आपको कलेक्ट वहां पैसा फीस जमा कर लेगा। ये है ऑफलाइन मोड में। ऑनलाइन मोड में क्या है भाई, तो ऑनलाइन मोड सबसे आसान है हमारे लिए। ऑनलाइन मोड बहुत आसान है, तो हम ऑनलाइन मोड ही क्यों नहीं चूज करेंगे। ऑनलाइन मोड में क्या है कि आप net banking, debit card, RuPay card, credit card के थ्रू जो है आप, अ, एप्लीकेशन फी जमा कर सकते हैं, ठीक है।
कमेंटमेंट ऑनलाइन एप्लीकेशन 12 जून से शुरू होगा और 26 जून को फॉर्म भरने का डेट समाप्त हो जाएगा। तो 12 जून से लेके 12 जून 2024 से लेके 26 जून 2024 तक ही आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। बाकी डिटेलिंग्स के लिए इसका जो एडवर्टीजमेंट है वो आपको पढ़ना पड़ेगा। तो एडवर्टीजमेंट आपको कहाँ से मिलेगा, तो एडवर्टीजमेंट का लिंक नीचे दिया हुआ है, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लीजिए। और OFFICIAL WEBSITE जो है इसका, जो ntpc का, वहाँ भी आप विजिट कर सकते हैं, उसका भी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। हमारा जो TELEGRAM CHANNEL है उसका भी लिंक नीचे दिया हुआ है, उसको भी आप फॉलो कर लें ताकि आपको अपडेट जल्दी से मिले। अगर कोई डॉक्यूमेंट्स चाहिए तो उसी TELEGRAM CHANNEL पे मैं आपको उपलब्ध करा पाऊंगा, ठीक है। तो इसलिए इस दोनों को देख लेंगे। बाकी अगर इसमें कुछ डाउट है, कुछ पूछना है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा, मैं कोशिश करूंगा कि मैं उसको फुलफिल कर सकूं। Thank you very much.